मेरा नाम मुकम्मिल है।
जी मुकम्मिल जी, क्या कहेंगे, अखिलेश यादव ओपन ऑफर दे रहे हैं, सौ विधायक लाओ और सरकार बनाओ,
ये तो बहुत मुश्किल है, देखो कहने को तो कुछ भी कहते रहो, bjp की सरकार है, bjp की रहेगी uttar pradesh में तो।
ये Yogi जी कंटिन्यू करेंगे।
Yogi जी कंटिन्यू करेंगे।
क्या वैसे Yogi जी को कंटिन्यू करना चाहिए अभी सत्ताईस तक?
कंटिन्यू करना चाहिए सर, मेरा मानना है कंटिन्यू करना चाहिए, क्योंकि अभी लगभग अगले चुनाव तक Yogi जी की बहुत ज़रूरत है।
या आइए और लोगों से भी चर्चा करेंगे। सर आपका क्या नाम हुआ,
मेरा नाम मुकम्मिल है,
कहाँ से है मुकम्मिल जी?
मैं UP पिलखुवा से हूँ जी।
अच्छा, UP में तो अभी सियासत बहुत तेज गरमाई हुई है, इस समय पूरा हलचल मची हुई है UP में। जी मुकम्मिल जी, क्या कहेंगे, अखिलेश यादव ओपन ऑफर दे रहे हैं, सौ विधायक लाओ और सरकार बनाओ,
अभी बन सकती है, पहले दस दस सीटों का उपचुनाव हो जाए, उसके बाद कोशिश हो रही है पूरी उनकी।
हाँ, कोशिश हो रही है पूरी, लेकिन आपको नहीं लगता आंकड़ा अगर देखें फिगर, सपा एक सौ पाँच, bjp दो सौ इक्यावन है अभी, और एन डी ए का देखेंगे तो दो सौ तिरासी है।
हम्म ये तो बहुत मुश्किल है, देखो कहने को तो कुछ भी कहते रहो, bjp की सरकार है, bjp की रहेगी uttar pradesh में तो।
ये Yogi जी कंटिन्यू करेंगे।
Yogi जी कंटिन्यू करेंगे।
कुछ अंदर के bjp के भी कुछ लोग हैं, कुछ परसेंट वो चाहते हैं Yogi जी हट जाएं।
थोड़ा सा अभी सीट जो हार गई UP में अस्सी में से, तो उसमें से उन्हें लग रहा है कि वैसे सरकार गिर जाएगी, ऐसा होगा नहीं,
हाँ, सरकार तो खैर प्रदेश की तो गिरना बहुत असंभव सी बात है, मुश्किल सी बात है।
लेकिन ना ना मुश्किल, बहुत मुश्किल चांस है।
अच्छा, और उसके अलावा अभी आज एक और आदेश आया है Yogi सरकार का, अभी कांवड़ आ रहा है, तो कांवड़ यात्रा अभी जो निकलेगी उस पर रूट पर जितनी दुकानें हैं खाने पीने वाली, उन सबको बाहर अपना नाम का बोर्ड लगाना पड़ेगा।
हाँ नहीं, ये गलत किया वैसे उन्होंने, गलत है।
ये गलत किया, कैसे गलत कैसे हुआ?
देखो रोज़गार के लिए वो बैठे हैं, चाहे वो उसमें हिंदू है, मुस्लिम है, कोई भी है।
हाँ,
वो क्या खरीदते हैं, वो पानी की बोतल खरीद लेंगे, कुछ कोल्ड ड्रिंक वगैरह खरीद लेंगे, चिप्स वगैरह खरीद लेंगे, ये चीज़ तो खरीदते हैं और थोड़ी कुछ खरीदते हैं।
तो खरीदने को मना थोड़ा ना किया, केवल प्रोपराइटर का नाम लगाने के लिए कहा।
हाँ तो फिर उसमें उसका जो वो जाएंगे काम वाले, उनकी चॉइस होगी फिर नाम नेम प्लेट से कि किससे ले आए
हाँ, क्योंकि पिछले साल कुछ जगह इंसिडेंट्स हुए थे ऐसे, उन्हीं को मद्देनजर रखते हुए इस बार ये प्रशासन ने एहतियातन तौर पर ये फैसला किया है।
ना, वो उसमें चॉइस हो जाएगी ना फिर।
हाँ,
चॉइस में आप जिससे दिल करेगा उससे लेगा, नेम प्लेट सामने होगी।
हम्म, आपके हिसाब से गलत।
तो ये गलत है, मेरी नज़रों में गलत है, आपके हिसाब से गलत नहीं, कोई नहीं बदल रहे।
बाकी सरकार नहीं गिर रही है और Yogi जी भी नहीं बदल रहे हैं। Yogi जी भी नहीं।
मोहम्मद आरिफ,
मोहम्मद आरिफ कहाँ से हैं?
बरेली से।
बरेली, uttar pradesh से हैं। अच्छा, अभी आप जानते हैं uttar pradesh की राजनीति में हलचल मची हुई है थोड़ी सी।
मैं राजनीति में इंटरेस्ट नहीं रखता हूँ।
हाँ, अच्छा, फिर भी क्या लग रहा है, अभी कंटिन्यू रखना चाहिए Yogi जी को, बदलाव होना चाहिए?
रखना चाहिए, अभी तो पूरा पाँच साल पूरा करना चाहिए।
पाँच साल पूरा करना चाहिए। अखिलेश यादव कोशिश कर रहे हैं कि कुछ हो जाए, हॉर्स ट्रेडिंग,
बाद में करना ये गलत है, सब हॉर्स ट्रेडिंग करना ये सब ठीक नहीं है।
खुला ऑफर दे रहे हैं, सौ विधायक लाओ सरकार बनाओ,
दोनों तरफ से गलत है, bjp भी करती है और अखिलेश कर रहे हैं वो भी गलत है, दोनों चीज़ें गलत है।
आपका क्या नाम हुआ सर?
असलम।
असलम, कहाँ से हैं?
महाराष्ट्र से हम साथ।
अच्छा, साथ में ही है।
जी।
अच्छा, Yogi जी को जानते हैं?
जी जानता हूँ।
अच्छा, अभी जान रहे होंगे कि हलचल मची हुई है कुछ uttar pradesh की राजनीति में।
जी जी, वो तो रहता ही है, कुछ ना कुछ रहता ही है।
Akhilesh Yadav ऑफर दे रहे हैं सौ विधायक लाओ सरकार बनाओ, हॉर्स ट्रेडिंग का पूरा कोशिश चल रहा है, तो क्या लग रहा है वो अखिलेश यादव होंगे कामयाब सौ विधायकों को तोड़ने में bjp के?
जी जी। अभी तो फिलहाल तो कामयाब आधा आधा हो ही गए थे, कुछ चीज़ों से रह गए, बट देखो आगे क्या होता है।
वो तो लोकसभा चुनाव जीते ना, सौ विधायक तोड़ सकेंगे विधानसभा में bjp के?
वैसे पॉसिबल तो नहीं है फिर भी, लेकिन ट्राई करना चाहिए उनको।
उनको ट्राई करना चाहिए।
<laughs> जी।
तो फिर ये bjp पर आरोप लगाते हैं कि आप हॉर्स ट्रेडिंग कर रहे हो, इधर खुद ही हॉर्स ट्रेडिंग करने में सोशल मीडिया पर लगे हुए हैं।
ये भी लोग तो लगाते नहीं bjp पे, तो दोनों ऐसा तो चलेगा, इसमें तो होता रहता है, ये आगे लगा वो लगाओ, तो इसमें
हाँ हाँ, नहीं वही फिर वही तो सवाल है, जब तुम बाकियों पर आरोप लगा रहे हो और खुद ही हॉर्स ट्रेडिंग कर रहे हो, है?
वो तो है।
मतलब हॉर्स ट्रेडिंग का मतलब हो गया खरीद फरोख्त विधायकों की।
जी जी।
हम्म तो बाकी क्या लग रहा है, हटा पाएंगे Yogi जी को? नहीं हटा पाएंगे,
चांसेस है हटा पाएंगे, लेकिन अभी देखते हैं आगे क्या होता है क्या नहीं होता।
देखते हैं।
जी।
हम्म क्योंकि नंबर तो bjp के पास अभी अच्छा खासा है।
अच्छा खासा नंबर है।
हाँ। सर क्या नाम हुआ आपका?
मोहम्मद आरिफ,
मोहम्मद आरिफ, कहाँ से हैं?
Lucknow.
Lucknow. अच्छा, नवाबों का शहर Lucknow.
जी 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 जी।
अच्छा, अभी तो राजनीति हलचल मची हुई है uttar pradesh में पूरी।
जी, पता नहीं, I don't know, मतलब मुझे ज़्यादा इतना आइडिया नहीं है।
अच्छा, तो ये बताइए, अभी कुछ लोग ना ये कोशिश कर रहे हैं कि Yogi जी अब सीएम पद से हट जाएं, अखिलेश यादव भी खुला ऑफर दे रहे हैं सौ विधायक लेकर के आओ, तो क्या लग रहा है ऐसा होगा नहीं होगा?
हो तो कुछ भी सकता है politics में तो।
हम्म तो क्या अखिलेश यादव सौ विधायक तोड़ देंगे bjp के?
अब ये हम नहीं कह सकते, बट हो तो कुछ भी सकता है, होने को तो कुछ भी हो सकता है।
हम्म क्योंकि थोड़ा सा ये असंभव सा लग रहा है। और वैसे क्या Yogi जी को कंटिन्यू करना चाहिए सत्ताईस तक नहीं करना चाहिए?
अब भाई उनका बहुमत आया है तो उनको कंटिन्यू करना चाहिए।
हाँ, क्योंकि ढाई सौ प्लस सीटें तो हैं, ढाई सौ प्लस सीटें हैं,
जी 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 बिल्कुल। जनरल रूल यही है कि भाई जो लाया है वो करे अपना, पाँच साल बाद फिर वो अब दूसरा हो।
चार सौ तीन सीटें हैं, दो सौ दो का बहुमत है,
हाँ हाँ, उनका है, वो अपना पूरा करें और क्या।
अलायंस में भी दो सौ चौरासी है आंकड़ा।
हाँ हाँ बिल्कुल।
अच्छा, एक आखिरी सवाल ये पूछना चाहता हूँ कि ये बाकियों पर जैसे आरोप लगते हैं खरीद फरोख्त के, bjp पर बहुत आरोप लगाते हैं विपक्ष, तो अभी तो खुद जैसे सोशल मीडिया पर ही डाल दिया अखिलेश यादव ने, खुला ऑफर दे रहे हैं सौ विधायक लाने का, सरकार बनाने का, क्या सही है गलत है?
politics में सब गलत ही गलत तो है, सही तो बहुत कम चीज़ है।
हाँ
तो आप जब उसमें घुस गए हो तो आपको वही सब टैक्टिक्स से करना है।
हाँ,
ये नहीं कि उनके लिए अलग है, उनके लिए अलग है, उनके वो एक बिजनेस वो है, वो ऐसे ही चलेगा, वैसे ही चलेगा।
वो जैसा है वैसे ही
हाँ हाँ।
चलेगा। तो सुना आपने यहाँ पर लोगों की राय, सभी लोगों की राय यहाँ पर सुनी जो uttar pradesh के बाहर से भी हैं, कुछ uttar pradesh के लोग भी हमको मिले। india gate पर इस समय हम मौजूद हैं और जो भी आ, पूरा मामला चल रहा है कि uttar pradesh में जैसे खुला ऑफर दिया है अखिलेश यादव ने कि सौ विधायक जो है लाओ और सरकार बनाओ, उस पर लोगों की राय आपने सुनी है। अब आपकी इस पूरी चर्चा से जो राय हो आप ज़रूर हमारे साथ कमेंट बॉक्स में शेयर करें। कैमरा पर्सन विजय के साथ अर्जुन खजूरिया, Pyara Hindustan, दिल्ली। देखिए, हम india gate पर इस समय कर्तव्य पथ पर इस समय मौजूद हैं और public ओपिनियन हम ले रहे थे।
जो भी UP में हलचल मची हुई है उसको लेकर के। और एक अच्छी चीज़ लगती है कि भारत जो है वो दुनिया का सबसे बड़ा लोकतांत्रिक देश है और लोकतांत्रिक देश है, सबको फ्रीडम ऑफ स्पीच है, फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन जो हमें आर्टिकल नाइनटीन ए देता है, केवल देश की अखंडता और संप्रभुता के खिलाफ कोई नहीं जाना चाहिए। तो अभी जैसे मैं यहाँ कवरेज कर रहा था तो भाई साहब हैं, कैंसर डायग्नोज हुआ है अभी इनको थोड़ी देर पहले, लेकिन जैसे मैं चर्चा कर रहा था तो आए कि मैं भी कुछ बोलना चाहता हूँ, मेरा भी जो है कुछ ना कुछ मैं टेक इस पर रखना चाहता हूँ। तो मैं तो मानूंगा इनको कि एक तरफ कैंसर से तो लड़ाई लड़ ही रहे हैं, लेकिन साथ में अपना ओपिनियन क्या है, जो लोकतंत्र में एक सबसे बड़ी जो मजबूती जो हमें प्रदान की जाती है और मीडिया जो एक चौथा स्तंभ है इस लोकतंत्र का, उसमें अपनी बात रखने का अवसर मिलता है। तो सर पहले तो मैं आपको आपके लिए शुभकामनाएं अपने से प्रकट कर सकता हूं कि जल्द से जल्द आप पूरा स्वस्थ हों और जो कैंसर डायग्नोस्ड हुआ एक काफ़ी जो है ऐसा डिजीज़ है, बहुत इससे लड़ना, जो लड़ रहा है वही जान सकता है, हम केवल सुन सकते हैं। तो उसके लिए आपको बेस्ट विशेज़ हैं कि जल्द से जल्द आप रिकवर हों। अब सर जो मैं चर्चा कर रहा था Yogi जी के बारे में, आप जानते हैं सीएम हैं uttar pradesh के, काफ़ी साल हो गए, सात साल हो गए। अभी एक इस चुनाव के बाद एक पूरा शिगुफा चल रहा है, तैयारी चल रही है कि Yogi जी को हटाया जाए, कोशिश कर रहे हैं कुछ विपक्ष के और एक दो कुछ bjp के अंदर के भी लोग हैं। सर आपकी क्या राय है, कैसे आप देखते हैं Yogi जी को रहना चाहिए नहीं रहना चाहिए, कैसे देखते
फिलहाल तो रहना चाहिए, लेकिन Yogi जी और उनके मंत्रिमंडल को अभी थोड़ा विचार विमर्श अभी करने की ज़रूरत है, गलती कहाँ हो रही है।
गलती कहाँ हो रही है?
जैसे कि अगर अपन लोकसभा चुनाव में इस बार देखें तो bjp को बहुत नुकसान हो गया है और सपा ने एकदम से लीड हासिल कर ली जो किसी ने सोचा नहीं था।
UP में बिल्कुल।
मतलब bjp जहाँ पे चार सौ पार का आंकड़ा बता रही थी, वहाँ पे लगभग दो सौ चालीस के आसपास सिमट के रह गई है।
बिल्कुल।
तो मंथन करने की तो ज़रूरत है इनको कि गलती कहीं ना कहीं तो हो रही है। अब जैसे देखा जाए तो एक हिंदू politics, एक मुसलमान politics का बहुत बड़ा UP में Yogi जी के चारों तरफ घूमता रहता है। जैसे अभी मैं कुछ दिन पहले लल्लन टॉप की एक न्यूज़ देख रहा था कि Lucknow में नाले के पास के जो घर हैं उनको तोड़ने के लिए रेड साइन करके उसको चिन्हित करा गया है।
हम्म
तो वहाँ पे बहुत से हिंदू और मुस्लिम दोनों फैमिली रह रही हैं।
अच्छा, लेकिन इसमें पूरा जो ये लॉस हुआ थोड़ा bjp का, सारा का सारा ठीकरा Yogi जी पर डाल देना और जो सात साल से शासन वहां चला रहे हैं उन सबको एक साइड पर रख करके इनको हटा दिया जाए, क्या ये जस्टिफाइड है?
तो नहीं, ये बिल्कुल गलत है। सारा का सारा ये फिर मंत्रिमंडल किस काम का? एक अकेला व्यक्ति तो कुछ नहीं कर सकता, पूरा मंत्रिमंडल इसके लिए जिम्मेदार है। और Yogi जी जाएंगे तो मंत्रिमंडल भी जाएगा, जाहिर सी बात है। तो सबको बैठ के मंथन करना चाहिए कि गलती कहाँ पे हो रही है और योजनाएं कहाँ नहीं पहुँच पा रही हैं।
कहाँ नहीं पहुंच पा रही है या फिर कहाँ अपने नीचे अपनी क्या गलती है उस पर। लेकिन अ, Akhilesh Yadav वो पहले विपक्ष लगातार आरोप लगाता रहा है खरीद फरोख्त के, अब वो खुद ओपन ऑफर दे रहे हैं, सौ विधायक टूट करके सपा के साथ आ जाओ, हम सरकार बना लेंगे।
सौ विधायक टूट के सपा के साथ चली भी जाएंगी तो उनकी विचारधारा का फिर क्या होगा? विचारधारा भी कोई चीज़ है, भले ही कोई भी लालच हो या कुछ भी।
पार्टी तो नहीं।
पहली बात तो उनका डिस्क्वालिफिकेशन ही हो जाएगा, क्योंकि जब तक जो कानून कहता है दल बदल कानून, छियासठ परसेंट से ज़्यादा जब तक विधायक नहीं जाएंगे एक साथ तब तक जो है उनका डिस्क्वालिफिकेशन हो जाएगा। यानी कि छियासठ परसेंट ढाई सौ में से अगर अभी आप मान के चलिए तो लगभग एक सौ पैंसठ विधायकों को टूट करके जाना पड़ेगा, तब जाके कमाल होगा।
जब दो हज़ार सत्रह में सर मो, ये मोदी जी के अंडर Yogi जी की सरकार आई तो लोगों को बहुत उम्मीद थी और उन्होंने बहुत अच्छा काम भी करा, लगभग बहुत योजनाएं पहुंचाई, गुंडा राज भी कम करा, लगभग ख़त्म सा ही है और अच्छे अच्छे गैंगस्टरों को बिल्कुल धूल सी चटा दी इनने।
एक समय क्राइम प्रदेश के नाम से जानते थे हम।
क्राइम प्रदेश से, क्योंकि हम भी उसी प्रदेश से ताल्लुक़ रखते हैं तो हमको बहुत अच्छे से जानकारी है।
अच्छा,
तो मेरा मानना ये है कि पिछले कार्यकाल में ज़रूर कुछ गलतियां हुई हैं। पहला कार्यकाल Yogi जी का बहुत अच्छा है, पिछले कार्यकाल में मैं कुछ गलतियां मानता हूं, लेकिन अब इस वाले कार्यकाल में उसको सुधारने की ज़रूरत है और लोकसभा चुनाव से इनको सीखने की बहुत ज़रूरत है, क्योंकि सपा की अचानक लीड लेना और वो भी राम मंदिर बनने के बाद, ये सब जहाँ पे हम खुद सोचा थे साढ़े तीन सौ तो आ ही जाएंगे, लेकिन महागठबंधन ने बहुत अच्छी परफॉर्मेंस करी, तो यहाँ पे मतलब कहीं ना कहीं जनता का विश्वास bjp ने खोया है।
समीक्षा करके उसको ठीक करने की जरूरत है। तो अब क्या वैसे Yogi जी को कंटिन्यू करना चाहिए अभी सत्ताईस तक या?
कंटिन्यू करना चाहिए सर, मेरा मानना है कंटिन्यू करना चाहिए, क्योंकि अभी लगभग अगले चुनाव तक Yogi जी की बहुत ज़रूरत है।
बहुत ज़रूरत है।
हाँ, बस जहाँ पे गलती हो रही है वहाँ पे थोड़ा सुधार करें और बाकी सब बाकी सब अच्छा है, बाकी कोई दिक्कत नहीं है।
बिल्कुल बिल्कुल, वो तो उनका समर्थन है। चलिए सर, बहुत अच्छा लगा आपसे बात करके, बाकी जल्द से जल्द आप रिकवर हों यही चाहेंगे हम। बहुत अच्छा लगा आपसे बात करके, ठीक है, धन्यवाद सर।